नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TC Tailor चैनल में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे, अगर आपकी मशीन मोटे कपड़े पे धागा काट रही है, मतलब जैसे ही मोटा कपड़ा आता है तुरंत धागा काट देती है, तो इसको किस तरीके से सही कर सकते हैं। तो इसमें मैं कुछ चीज़ें आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप, आपको ध्यान से देखना है और समझना है, और वैसे ही करेंगे तो आपकी मशीन मोटे कपड़े पे धागा नहीं काटेगी। पहली चीज़ मैं आपको ये बताता हूँ कि आप जो है धागा बिल्कुल ही ज़्यादा टाइट ना रखें। कहने का मतलब ये है, ये धागा जो है ये आपका नॉर्मल रहना चाहिए। ऐसा करके हम खींचें तो देखिए, तो देखिए जैसा कि हम ये खींच रहे हैं तो देखिए इसमें झांझ भी पड़ा हुआ है, इसमें भी है, इसमें भी है और सुई में भी पड़ा हुआ है, फिर भी हम इसको खींच सकते हैं। कहने का मतलब ये नॉर्मल है। लेकिन अगर आपका सुई में है, आपने खींचा और तुरंत ही या तो आपकी सुई टूट गई, या फिर जो है आपका धागा टूट गया, या फिर बहुत ज़्यादा धागा खींच खींचने में मतलब बहुत ज़्यादा ताकत की ज़रूरत पड़ रही है, सुई भी आपकी लपक जा रही, तो वो धागा आपका टाइट है, उसको आपको नॉर्मल करना होगा। तो नॉर्मल कैसे करते हैं, तो देखिए इसको आपको लूज करना होगा हल्का सा, और स्टॉपर आपका बहुत ज़्यादा टाइट है तो आप जो है यहाँ पर पेंचकस लगा के तो इसको आपको घुमाना होगा ऐसे करके। आप अब देखिए ये घूम नहीं रहा है ना, क्योंकि क्यों नहीं घूम रहा है, तो इसमें पेंच जो है लगा हुआ है। तो देखिए इसमें जो है ये पेंच लगा हुआ है, इसको हमको लूज करा हमने हल्का सा, ये देखिए ये घूम रहा है ना, तो आपको नॉर्मल नॉर्मल रखना है, ज़्यादा टाइट नहीं। ऐसा करके देख लें आप, तो नॉर्मल ही रहे। तो बस इसको नॉर्मल करके और ये पेंच टाइट कर दें। कभी कभार पेंच आपको टाइट करने की ज़रूरत नहीं होती, वो खुद ही अपने आप ही घूम जाता है। फिर भी जब आप ऊपर का धागा जो है वो लूज करेंगे तो आपकी मशीन दाना देने लगेगी, क्योंकि नीचे का धागा आपका फिर भी टाइट होगा। अब देखिए डिब्बी का धागा फिर आपको लूज करना होगा, तो ऊपर का तो आपने लूज कर दिया, तो डिब्बी का ऐसा करके यहाँ से आप पेंच हल्का सा लूज करके धागे को लूज कर सकते हैं, तो दोनों आपके धागे लूज हो जाएंगे। अगर आपके धागा टाइट बहुत है तो, तो आपको जो है ऐसा करके फिर आपको लूज करके चलाना है, आपकी बिल्कुल फर्स्ट क्लास चलेगी। दोनों धागे मैच करना चाहिए, जितना आपका नीचे का निकलना चाहिए उसी हिसाब से ऊपर का, और फुंदी वगैरह ना दे। अगर आपकी ऊपर फुंदी दे मशीन, मतलब ऊपर दाना आए, तो आप जो है नीचे का बाबिन का धागा टाइट कर लें, ध्यान रखना ये बात। और अगर आपका नीचे दाना आ रहा है तो ऊपर का धागा हल्का सा टाइट कर लें, और या फिर जो है तो इन चीज़ों का ध्यान रखें। और धागा अगर ऊपर का ना टाइट करें, मान लीजिए नीचे दाना आ रहा है तो बाबिन का धागा आप लूज कर लें, वो ऊपर का धागा आप ना अगर ना टाइट करने को मतलब सही है नॉर्मल है, तो आपको बॉबिन का धागा ढीला करना होगा, जैसे कि हमने अभी ये करा है ढीला ना, इसी तरीके से। तो ये तो हो गई पहली चीज़ कि आपका धागा नॉर्मल होना चाहिए, ना कि बहुत ज़्यादा टाइट। तो देखिए आपका धागा अगर बहुत ज़्यादा टाइट चल रहा है तो आप जो है इसको नॉर्मल कर सकते हैं इसी तरीके से। तो पहली सीटिंग तो ये हो गई।
अब दूसरी चीज़ मैं आपको बताता हूँ धागा काटने का। सुई आपकी बहुत ज़्यादा मतलब वैसी होती हैं, कोई कोई सुई होती हैं ख़राब होती हैं, तो आप या तो वो ये चाइना वाली आती है, अब चाइना की है तो हैं, अब उसमें क्या कर सकते हैं, और इस्तेमाल भी सभी करते हैं। कुछ चाइना के जो पन्नी में आती हैं वो वाली सुई इस्तेमाल करें, वो काफ़ी अच्छी होती हैं। और वो अगर नहीं इस्तेमाल करना चाह रहे हैं, नहीं, हम बहुत से लोग होते हैं चाइना की नहीं चलाते हैं ना देशभक्ति के लिए, तो उसके लिए आप क्या करें, आर्गन की सुई आती है दस रुपए की, वो आप ले सकते हैं, वो उससे भी अच्छी होती है और उससे धागा बिल्कुल नहीं आपकी काटेगी सुई से, बिल्कुल ही नंबर वन क्वालिटी की सुई होती है वो दस रुपए की जो आती है आर्गन की, तो वो आप लगा सकते हैं। तो दूसरी चीज़ ये हो गई, कहने का मतलब यहाँ से धागा से भी आपकी problem ख़त्म हो गई, धागा आपका ज़्यादा टाइट नहीं है, और सुई की भी आपकी problem ख़त्म हो गई कि सुई आपकी ख़राब है, ऐसा होगा भी नहीं, क्योंकि आर्गन की सुई लगाएंगे तो आपकी बिल्कुल ही सही चलेगी। या फिर जो है आप वो पन्नी वाली लगा सकते हैं, पन्नी वाली अगर ना लगाएं तो आर्गन की लगा सकते हैं। तो दूसरी चीज़ ख़त्म हो गई सुई वाली problem. अब तीसरी चीज़, तीसरी चीज़ होती है ये हमारा बूट। अब देखिए जैसा कि ये बूट तो हिल रहा है, इसको निकाल देते हैं, वैसे भी ये बूट ख़राब हो चुका है। मान लीजिए हमने एक अच्छा बूट लगा रखा है, इसमें अच्छा बूट कौन सा हुआ है, ये है अच्छा बूट, अल्मोनियम का एकदम फर्स्ट नंबर वन क्वालिटी का बूट। तो ये बूट बिल्कुल ही हिलता डुलता नहीं है, अपनी जगह पे बिल्कुल जाम चलता है। तो देखिए अब मान लीजिए आपकी सुई जो है वो यहाँ पर साइड में गिरती है। अब साइड में किसके, बूट का जो एक तरफ का पैर है वो आपकी सुई में लड़ रहा है अगर, तो देखिए अगर आपका सुई इस तरीके से आपका पैर लड़ रहा है इसमें, तो भी आपकी problem है, धागा काट देगी पैर की रगड़ से, धागा आपका कट जाएगा। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो आपको इसको सेंटर में बीचों बीच में रखना होगा। तो कैसे करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। तो इसके लिए आपको जो है पीछे से पेंचकस ऐसे करके लगाना होगा, और जिधर भी आपको बूट करना है, मान लीजिए इधर इधर साइड में ये रगड़ रहा है तो हम इधर के लिए करेंगे इसको। तो देखिए इसको हम पेचकस से ऐसे करके कर दिया हमने बीचों बीच। फिर आपकी धागा जो है वो अगर बूट से काट रही होगी तो वो भी problem आपकी ख़त्म हो जाएगी। कहने का मतलब अब तीन चीज़ों से problem आपकी धागे धागे की ख़त्म हो गई, धागा काटने की। अब आई है बारी हमारी पटली की। अब पटली की मैं आपको दिखाता हूँ, बूट खोल के रख देते हैं वरना आपको साफ दिखेगा नहीं। देखिए ये है हमारा चेन पटली का, और ये रही हमारी सुई। अगर आपकी सुई जो है पटली के किनारे पर लड़ रही है तो आपकी problem है, तो उसको आपको सेंटर में लाना होगा। आप सेंटर में कैसे ला सकते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। अब अगर गज आप इधर उधर मारेंगे गज में, इसमें अगर, तो गज आपकी टेढ़ी हो जाएगी और फिर जो है टाप वगैरह भी देने लग सकती है।
देखिए इधर साइड में थोड़ी सी हवा भर है तो हम पेंच ऐसा करके लगाएंगे यहाँ पर पेंचकस से, और यहाँ पर जो है हथौड़ी से ठोक देंगे। ऐसे ही ठोक देना है आपको, वो उधर हो जाएगी थोड़ी सी हवा भर। तो देखिए जिधर की आपको खसकाना है, मान लीजिए आपको पटली इधर के खसकाना है तो हम यहाँ पर बस हमें हल्की सी खसकाना है और हल्की सी हमारी खसक गई, काम हो गया। और अगर आपको मान लीजिए बहुत ज़्यादा आपका सेंटर आउट है इसका, तो आपको क्या करना है, ये वाला पेंच जिधर की भी सेंटर आपको मिलाना हो तो आपको वो वाला पेंच खोल देना है। और जो है उसके बाद जो है ऐसे करके रख के और इस पर हथौड़ी मार देना है, ये खसक जाएगा इधर, तो ये बीचों बीच में अपने आप ही आ जाएगा। ये देखिए आ गया बीचों बीच में। अब एक पेंच से आपकी मशीन चलती रहेगी, कोई problem वाली बात नहीं। लेकिन अगर आप सोच रहे हैं नहीं हमें दोनों पेज भी चाहिए और हमारा बीच में सेंटर भी हो पटरी का, तो आप दुकान पे जाएं और जो है बिना छेद की एक पटली ले लें और उसमें जो है वो लाएं और यहाँ पर जो है इसको मतलब कहने का मतलब इसमें लगा दें। लगाने के बाद जब सुई आपकी गिरे तो ऐसा करके निशान बना लें। उसके बाद फिर वो पटली ले जाएं दुकान पे और, और वहाँ पर ही पटली का छेद करा लें, जितना भी बड़ा आपको कराना हो, ठीक है ना, तो वो कर देंगे। नॉर्मल रखना, ज़्यादा महीन भी ना हो ना ज़्यादा बड़ा। तो बस उसके बाद फिर आपको लगा देना है, सेंटर आपको पटरी का बिल्कुल सही रहेगा, है ना। तो ये दो चीज़ें हैं। लेकिन अब मैं बताता हूँ आपको पटरी की दूसरी चीज़। अगर आपका छेद बहुत ज़्यादा छोटा है पटली का, अगर आप ज़्यादा ज़्यादा मोटे कपड़े पे चला रहे हैं, मान लीजिए जीन्स सिलना है तो आप अठारह नंबर से आपको लगाना होगी, और वैसे नॉर्मल पैंट है तो आपको सोलह नंबर लगाना होगी। तो अगर अठारह नंबर सुई लगा रहे हैं तो पटरी का छेद आपको बड़ा ही रखना है, और अगर सोलह नंबर सुई लगा रहे हैं तो पटरी का छेद हमको आपको नॉर्मल रखना है। और अगर चौदह और ग्यारह नंबर सुई लगा रहे हैं, लेडीज काम कर रहे हैं, तो आप पटरी का छेद महीन रखें, ज़्यादा बड़ा ना रखें। तो ये चीज़ें होती हैं। तो अगर आपको मोटा कपड़ा भी सिलना है तो इसलिए आपको पटरी का छेद नॉर्मल रखना है। ये देखिए, ये हमारा है दूसरा पटली का छेद, ये है हाई मतलब बड़ा छेद पटली का, कहने का मतलब। अब ये है छोटा, है ना, ये छोटा है ये बड़ा है। अब इसके बीच का साइज जो है वो आपके लिए परफेक्ट रहेगा, वो आप रख लीजिए। तो आप जब दुकान पे जाएंगे पटली लेने तो आपको तीनों साइज आपके मिल जाएंगे पटरी के। कहने का मतलब बड़ा साइज मिल जाएगा, छोटा मिल जाएगा, नॉर्मल भी तीनों साइज मिल जाते हैं। तीनों में से कोई भी आप ले सकते हैं, समझ गए ना। मोटे मोटे कपड़े के लिए आपको एक्स्ट्रा मोटा तो होएगा नहीं, मोटा होगा तो मोटे के लिए आपको नॉर्मल पटरी का छेद होना ज़रूरी है, वरना आपकी साइड में धागा रगड़ेगा, सुई होगी मोटी और छेद होगा छोटा और साइड में धागा रगड़ेगा और जो है पटरी में टूट जाएगा, धागा ज़रूर काटेगी। तो आपको नॉर्मल रखना है। पटरी की चीज़ समझ में आ गई ना आपको, तो इसी तरीके से आपको रखना है।
ये तो बात हो गई पटरी की। अब मैं बात बताता हूँ, अब जैसे बूट की भी बात हो गई, पटरी की, सुई की, धागे की, दोनों हर चीज़ की हो गई। अब मैं आपको दिखाता हूँ, शटल की तरफ ले चलते हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ दूसरी चीज़। तो जो है देखिए, अगर आपकी मशीन की सलाख है ये ऐसे ऐसे करके हिल रही है, बहुत ज़्यादा ऐसे ऐसे करके हिल रही है, कहने का मतलब बुश में प्ले है, बुश जो है वो आपका लूज हो गया है। ये वाला जो बुश होता है यहाँ पर लगा हुआ, ये बुश है, ये बुश है, इसमें जो है ये इसमें प्ले हो गई, थोड़ी सी साख हो गई कहने का मतलब। और तो आपको जो है, और ये हिल रही है, जब ये हिलेगी तो धागा ज़रूर काटेगी आपकी मशीन, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो अगर ये हिल रही है तो इसका मतलब ये है ये बुश और गज आपकी दोनों नहीं पड़ेंगी। तो अगर ये हिल रही है, नहीं हिल रही है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो इसको छोड़ देना है। तो अगर ये हिल रही है तो आपको डालना होगा। और ये ऊपर नीचे ये हिल रही है, ऊपर नीचे बहुत ज़्यादा हो रही है, तो आपको क्या करना, तो आपको क्या करना है, एक ये पेंच होता है, ये हल्का सा टाइट करना, ज़्यादा नहीं। बाकी पीछे लट्टू के पेंच होते हैं, वो आपको चार पेंच ये पूरी तरीके से ये टाइट करना होते हैं। इसके अंदर लट्टू के पेंच होते हैं, चारों पेंच होते हैं। तो इसके ऊपर मैंने video बना रखा है, ऊपर आई बटन में आप देख लीजिएगा। फिर ये आपकी जो है ये ऊपर नीचे नहीं होगी। अगर ऐसे ऐसे हिल रही है आपकी पूरी तो आपको गजी नहीं डालना होगी और बुश भी नया पड़ेगा। तो समझ में आ गया ये चीज़। तो ये आपकी कमी नहीं होना चाहिए, अगर ये कमी है तो इसको तुरंत ही दूर करें, और सही है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब हम चलते हैं शटल की तरफ और शटल में आपको दिखाते हैं, वहीं पर ही मेन काफ़ी problem होती हैं। तो दोस्तों सबसे पहली अब चीज़ मैं आपको बताता हूँ, ये डिब्बी आपको निकाल देनी है। सुई ऊपर करके ही डिब्बी निकलती है। तो उसके बाद हम इसको खोलेंगे। ये होता है हमारा स्टॉपर, ये है हमारा स्टॉपर। कहने का मतलब जब आप चलाएंगे तो साइडों में इसमें धार बन जाएगी। ये नया स्टॉपर है इसीलिए इसमें धार नहीं है। जब आपकी धार बन जाए तो आपको क्या करना है, या तो आप नया स्टॉपर लगाएं या फिर इसकी धार ख़त्म करें। अब धार ही ऐसी बन जाती है इसमें, तो उसको आपको रेग माल से घिस लेना होता है। ये साइड में धारी बनेगी तो साइड में ही जब तक घिसते रहें जब तक उसकी मतलब धार ख़त्म ना हो जाए, इधर साइड में भी, या फिर दस रुपये का नया आता है वो आप डाल सकते हैं। तो ये ये एक कमी होती है। तो कभी भी धागा काटे आपकी बार बार काट रही है, बार बार काट रही है, तो आप स्टॉपर चेक करें, अगर इधर साइड में धार वगैरह है तो आप जो है तुरंत ही उसको नया डालें या फिर उसकी स्टॉपर से मतलब उसको घिस दें।
घिस दें और ज़्यादा बहुत ज़्यादा घिसा हुआ है बिल्कुल ही तो आपकी फुंदी भी देगी, तो उसको हटा देना है, सीधा नया लगाना है। लेकिन अगर आपकी थोड़ा बहुत घिस, अगर थोड़ा बहुत अगर आपका कट गया तो उसको घिस सकते हैं रेती से, पहले घिसें, अगर उससे नहीं जा रहा है तो पहले रेती से और उसके बाद जो है रेगमाल से, या फिर रेगमाल से ही घिस सकते हैं। तो रेगमाल थोड़ा टाइम लगता है तो रेगमाल से भी घिस सकते हैं। बांधने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ। ये वाली जो खांच होती है इस, इसके अंदर ये खूंटी हमको अटैच कर देनी होती है। तो ये देखिए ये हमने अटैच कर दी और उसके बाद पेंच लगा दिया। ये स्टॉपर का हमारा काम ख़त्म हो गया। अगर ये फिट नहीं कर पा रहा है स्टॉपर हो तो ऊपर आई बटन में video मिल जाएंगे, देख लेना। और आपकी प्ले होना चाहिए, स्टॉपर लगाने के बाद जाम ना हो शटल, प्ले ज़रूरी है। प्ले नहीं होगी तो ये सही नहीं चलेगा, आवाज़ करेगा और धागा भी ऊपर नहीं आएगा सही से। तो यहाँ पर प्ले होना चाहिए, यहीं से धागा आपका निकलता है स्टॉपर के पास से, इसीलिए तो ये चीज़ हो गई। अब आपको देखना है हमारा शटल कितना पुराना है। ज़्यादा बहुत ज़्यादा पुराना अगर आपका शटल है, कहने का मतलब तीन चार सालें हो गई हैं और आपका शटल बिल्कुल बोल गया है। अब बोल कैसे जाता है, पहचाने कैसे? पहली चीज़ तो उसकी नोक घिस जाती है बिल्कुल। ये देखिए नोक इतनी एकदम वीआईपी बनी हुई है, बेहतरीन नोक है ना, लेकिन आपकी गुट्ठल होगी उस शटल की, जो भी आपका पुराना घिस गया होगा। तो अगर नोक गड़बड़ है तो आपका जो है यानी कि फिर चूँके भी देगी मोटे कपड़े पे और धागा भी काटेगी। तो फिर आप कितनी भी सेटिंग कर लें तो आपका नया ही पड़ेगा। तो अगर आपकी ऐसी चीज़ है तो आप समझ लीजिए आपका शटल ख़राब है। और फिर आपको बार बार उसमें धागा काटती है, मतलब दो घंटे चलाई और उसके बाद जो है धागा काटने लगी, फिर आपने तेल डाला, फिर आप चलाते रहे दो तीन घंटे, फिर जो है धागा काटने का मतलब अगर आपकी मशीन सूख जाती है, तेल थोड़ा सोख लेती है और उसके बाद फिर तुरंत ही धागा काटना शुरू कर देती है, तो समझ लीजिए आपका शटल ख़राब हो गया है। तो शटल, और तीसरी चीज़ ये होती है, शटल से जब सूख जाती है तो आवाज़ बहुत खड़खड़ की आती है, हमारे एकदम से अजीब सी आवाज़ खड़खड़ खड़खड़ की आती रहती है, मतलब शटल से। तो तेल डाल देते हैं तो आवाज़ ख़त्म हो जाती है, तो उसका शटल ख़राब हो जाता है। तो इसी वजह से ये problem आती है। तो ऐसे में आपको शटल नया डालना होता है, तो इसमें तो कुछ कर ही नहीं सकते, शटल नया पड़ेगा, धागा काटना अपने आप ही बंद हो जाएगा। लेकिन आपका शटल सही है, आपके यहाँ पर कभी कभार धार हो जाती है। तो जैसा कि ये नोक है, अब नोक के पास जो है ये धार हो जाती है, तो जो है ये धागा काटने लगती है नोक से, क्योंकि यहाँ पर से वो धागा उठाती है ये नोक, और यहाँ पर होती है धार, तो यहाँ पर से धागा छिल जाता है। तो यहाँ से भी धागा काटती है। महीन कपड़े पे सही चलती है, जैसा ही मोटा आता है उस पर थोड़ा सा जोर पड़ता है तो धागा यहाँ से कट जाता है। तो ऐसे में अगर इसमें यहाँ पर ऐसा करके उंगली से देखें, अगर आपको खुरखुरापन लगे बहुत ज़्यादा तो आप इससे रेगमाल से इसको चिकना कर सकते हैं, ऐसे ऐसे करके।
चारों तरफ से आपको चिकना करना है इसको, नोक को, और आराम से करें, ऐसा नहीं है बहुत जल्दबाजी में, आप बिल्कुल आराम से सुकून से बैठ के काम करें तभी ये होएगा। अगर आप जल्दबाजी करेंगे थोड़ा बहुत भी फिर आपकी मिस्टेक हो जाएगी तो सही नहीं होगा जल्दी। तो ऐसा करके आपको मैंने डेमो बता दिया, बाकी आपको आराम से करना है तब तक आपकी धार जो है वो ख़त्म नहीं हो जाती। तो ये इतनी चीज़ें होती हैं जिससे आपकी मशीन धागा काटती काटती है। अब इनमें से जो जो कमियां आपकी सही हो, मतलब जो जो मशीन में सही हो वो आप छोड़ते चले जाएं, और जो जो कमी हो तो उसको आप सही कर लें। पूरी मशीन में आपको सब कुछ देखना नहीं है, सब कुछ देखना है, लेकिन आपको सही उतनी ही चीज़ें करनी है जो जो आपकी मशीन में कमी हो। अगर इसमें धार हो तो इसको ख़त्म कर दें, बाकी चीज़ लगाएं और चलाते रहें, सही चलेगी। स्टॉपर में धार है तो इसको सही करें और जो है चलाते रहें। पटरी से धागा काट रही है तो जो है पटरी का छेद बड़ा करें और उसका मतलब रेगमाल से घिस के उसकी पटरी को साफ़ करें। अगर पटरी से धागा काट रही है तो पटरी से धागा काटती है तो बहुत ज़्यादा problem होती है, तो उसका छेद आपको बड़ा करना होता है थोड़ा सा। कैंची से भी आप कर सकते हैं, ऐसे करके कैंची से कर सकते हैं, जैसे कि मैं आपको बताता हूँ। अब इसमें अगर आपका छेद में ये तो नई है पटरी, इसकी ये नई है, या फिर आप नहीं लगा लें। अगर आपकी मशीन में कहने का पुरानी कैंची ले लें, अगर आपकी मशीन में बहुत ज़्यादा साइड में सुइयाँ वगैरह टूट रही टूटी हुई हैं और इसके अंदर जो है धार वगैरह है, मतलब धार ही ऐसी बनी है धागों की और सुइयों की, तो इसमें धार बहुत ज़्यादा होती है, धागा बहुत जल्दी काटती है। तो ये तो बड़ा सुराख है, लेकिन आपका महीन सुराख है तो तो आपको क्या करना है, यहाँ पर ऐसे कैंची लगाना है और ऐसे ऐसे करके कस के इसको साफ़ करना है इधर से, तो पूरा अंदर से जितनी भी धार वगैरह होगी वो साफ़ हो जाएगी। उसके बाद आप इधर से भी साफ़ कर सकते हैं, दोनों तरफ से साफ़ करना है। फिर उसके बाद आप रेगमाल इसमें डाल दें या फिर कपड़ा डाल दें, जैसे कि ये वाला रेगमाल है ये लगा दें, ऐसा करके साफ़ करें। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, जैसा कि ये मान लीजिए ऐसा करके है, ये है, और ऐसा करके हमने नोक बना दी है ना, ये नोक हमारी बन गई। ये रे, ये रेगमाल से नोक बना दी। फिर आपको जो है ये ऐसे करके नोक बना दी। फिर आपको रेगमाल से कैंची से साफ़ करने के बाद ऐसे करके रेगमाल से नोक इस यहाँ पर लगाना है और ऐसे ऐसे करके इसको खूब साफ़ कर लेना है, चिकना करना है, कहने का मतलब खूब देर तक इसको चिकना करके फिर पटरी की ये साफ़ हो जाएगी बिल्कुल ही, अंदर का जितना भी होगा चेन वगैरह सब साफ़ हो जाएगा। फिर आप लगा लेंगे। पटरी से धागा काटेगी तो कभी भी फिर आपकी धागा नहीं काटेगी। तो सबसे ज़्यादा आपकी धागा काटती है पटली से, शटल से, स्टॉपर से, इतनी जगह से धागा काटती है। तो ये तीन चीज़ें आपको ध्यान रखना है, बाकी हर चीज़ देख लेना है कहाँ पर आपकी क्या problem है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। video अगर ये पसंद आया हो तो video को लाइक करें और चैनल पर पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। मिलते हैं नए video के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।